पर कुम्भ होता है, जिसे देशी भाषा में कंधा या काद कहा जाता है, अंग्रेजी में इसे हम्प कहते हैं, इसके कुम्भ के अंदर सूर के तुनाडी होती है, वैदिक विज्ञान के अनुसार कहा जाता है, सूर के तुनाडी बहरी वातावरन से आवशक औशधिय पदार को ग्रहन कर उन्हें दुग्ध मूत्र और गोबर में उत्पन्न करती है जो अधिक से अधिक पॉष्टिक गुणकारी एवं उपयोगी सिद्ध होते हैं इस नाडी की वजह से देशी गाय के मूत्र में तामबा और दूद घी में स्वन लवन पाए जाते हैं जिसकी कारण दे प्रकार के पदार्तों की उपलब्धी गाय के दूद में होती है जैसे 6 प्रकार के विटमिन्स, 8 प्रकार के प्रोटीन्स, 25 प्रकार के खनीज, 21 प्रकार के अमीनो ऐसिद, 4 प्रकार के फासफोरस और 2 प्रकार के कलुकोस इत्यादी ये सूरे केतु नाड़ी, सौरमंडल के सूरे, चंद्रमा, तथा भ्रमान के सभी चमकते या टिम्टिमाते तारों, ग्रहों, उपक्रहों के उर्चाओं, तथा प्रकाश की क्रिणों को ग्रहन करके गाय को प्रदान करती है, जिसके कारण देशी गाय से दूज, दही, घी, एवं गोबर जैसे अत्यदिक लाबकारी पदार्थ प्राप्त होते हैं, ये कुम्भ, अत्वा कांधिया कंधा, तथा सूरे केतु नाड़ी, विदेशी नसल की गायों में बिलकुल नहीं पाए जाते हैं, इनकी पीट सपाठ होती है, देशी गाय की गर्दन के मीचे लटक नर्म एवं कोमल तवचा होती है, जिसे गल कंबल कहते हैं, ये गल कंबल गाय को अत्यधिक तापमान से बचाती है, गाय तथा गाय द्वारा उत्पादित पदार्थों में प्रतिरोदक शम्ता को बढ़ाती है, ये गल कंबल विदेशी गायों में नहीं पाया जाता है, ज देशी गाय के कान आम तोर पर लंबे होते हैं, जबकि विदेशी गाय के कान आम तोर पर छोटे होते हैं। देशी गाय के सिंग आम तोर पर लंबे एवं पिरामेड के अकार के होते हैं, जो वास्तविक तोर पर मजबूत बुनियाद का काम करते हैं। एवं भ्रह्मांड ये तरंगों को ग्रहन कर उन्हें पंच गव्वे के लिए सही उर्जा में परिवर्थित कर देते हैं। ज्यादातर विदेशी नसल की गाई में सिंग होते ही नहीं हैं। कुछ नसल में पाए जाते हैं लेकिन अत्यदिक छोटे आकार में जिसके कारण भ्रह्मांड ये तरंगों को ये क्रहन नहीं कर पाती है। देशी गाई का मुखमंडल कोलाकार होता है जो दिखने में अच्छा लगता है और विदेशी गाई का मुखमंडल चप्ता होता है जो दिखने में भद्दा लगता है। देशी गाय की आवाज मधुर एवं मनमोहक होती है, विदेशी गाय की आवाज करकरी एवं अप्रिय लगती है, देशी गाय की खुरें छोटी होती हैं और जो एक दूसरे से काफी लगी होती है, जो वातावरन के अनुसार सुरक्षा प्रदान करती है, विदेशी गायों की खोरें काफी खुली और बढ़ी होती हैं, जो वाटावरण के अनुसार असंतोलित होती हैं वैज्यानिक दृष्टी से देशी गाय काफी बुद्धी शील होती हैं देशी गाई की प्रक्रती या स्वभाव में अपने बच्छडे के प्रती इसने और प्यार का बंधन इस पश्ट रूप से देखा जा सकता है विदेशी गाई वैज्ञानिक दृष्टी से बुद्धी शील नहीं होती है और ये अपने बच्छडे से लगाव नहीं रखती देशी गाई में सुरक्षा प्रदान शक्ती, रेसिटन्स पावर अत्यधिक होती है जिसके कारण वो भारत के किसी भी मौसम के अनुकूल अपने को ढ़ालने में सक्षम नहीं होती है देशी गाए में शारिरिक शक्ती और स्फूर्ती अत्यधिक होती है जिसके कारण बगेर ठके काफी दूर तक विचरण कर सकती है विदेशी गाए में शारिरिक शक्ती और स्फूर्ती कम होती है जिसके कारण ये काफी दूर तक विचरण नहीं कर सकती और ठक जाती है देशी गाय एवं विदेशी गाय के बीच में एक विशेश अंतर पाया जाता है देशी गाय चारों ओर सकारात्म कूर्जा फैलाती है जिससे वातावरन शुद्ध एवं शांति पूर्ण हो जाता है जबकि विदेशी गाय में ये उर्जा नहीं होती है भारतिय कुम्भ या कांधे वाली गाय अक्सर सफेद रंकी पाई जाती है देशी गाय आमतोर पर कम मात्रा में खाना खाती है और संतोलित मात्रा में पाने पीती है इस प्रकार कम अंटिबाटिक्स के सेवन करने से देशी गाय में प्रतिरोधक शम्ता अधिक होती है देशी गाय से उपलब्ध पंच गव्य वास्तविक रूप से शुद्ध एवं सुगंधित होते हैं जबकि विदेशी गाय का पंच गव्य उत्तेजक, मलजनित, दुरगंध और गंदगियों से भरा होता है देशी गाय कीट पतंग जैसे जीवों से मुक्त रहती है और मुक्त ही चरती है मक्खी एवं मच्छरों को भगाती है इसका कारण देशी गाय के शरीर में अंदरूनी ग्लैंट से पैदा होने वाली तैलिय पदार्थों जैसी फिसलन होती है जिससे इनका शरीर साफ सुथरा रहता है जबकि विदेशी गाय गंदी रहती है और मक्खी मच्छर उसके चारों और भिंभिनाते रहते है ये बात इसपश्ट लिये है कि भारत्य देशी गाय देखने में चमकदार और तेजस्वी लगती है जबकि विदेशी गाय डरावनी और गुस्यली लगती है देशी गाय की पीठ सुन्दर और गोलाकार होती है जबकि विदेशी गाय की पीठ कुछ अजीब सी कोणाकरिती की होती है भारतिय देशी गाय का गोबर एक प्रकार की पतली परत से ढखा होता है जो सुगंधित लगती है, जबकि विदेशी गाय का गोवर दुरगंधित होता है, देशी गाय का दुग्ध जिसे संकेतिक शब्द में एटू कहा जाता है, मनुष्य के लिए सदा, सेवनिय तथा स्वास्ते वर्धक होता है, और विदेशी गाय का दुग्ध जिसे संकेतिक शब्द में A1 कहा जाता है, सेवन में संधे और प्रश्ण जनक है। यहाँ पर पहले हमें ये समझ लेना चाहिए कि A2 दूद और A1 दूद क्या है। जीव विज्ञान के अनुसार भारतिय देसी गाई के 209 तत्व के DNA में 66 पद परिस्थित अमिनो एसिद प्रोलीन पाया जाता है। किसी कारणवश जब गाई के DNA में प्रोलीन अमिनो एसिद हिस्टिदिन के साथ उत्परिवर्तित हो गया तो इस प्रक्रिया को म्यूटेशन कहते हैं। भारतिय देसी गाई के दूद में प्रोलीन अपने स्थान 67 पर बहुत द्रडता से आग्रह पूर्वक अपने पडोसी स्थान 66 परिस्थित अमिनो एसिद आईसोलियोसीन से जुड़ा रहता है। परंदो जब प्रोलीन के स्थान पर हिस्थिदीन आ जाता है, तब इस हिस्थिदीन में अपने पडोसी स्थान 66 परिस्थित आईसोलियोसीन से जुड़े रहने की प्रभल लिक्षा नहीं पाए जाती। इस इस्तिती में ये Amino Acid Histidine मानव शरीर की पाचन क्रिया में आसानी से तूट कर बिखर जाता है इस प्रक्रिया में एक साथ Amino Acid का छोटा प्रोटीन सवच्छ sitting रूप से मानव शरीर में अपना अलग इस्तित वो बना लेता है इस साथ अमीनो एसिट के प्रोटीन को BCM7 यानि बीटा कासो मोर्फिन 7 नाम दिया जाता है BCM7 एक अफीम परिवार का नशीला तत्व है जो मानव स्वास्थे पर अपनी श्रेनी के दूसरे अफीम जैसे ही नशीले तत्वों जैसा दुश प्रभाव डालता है जिस दूद में ये विशेला मादक पदाद BCM7 पाया जाता है उस दूद को A1 दूद का नाम दिया गया है ये A1 दूद उन विदेशी नसित की गायों में पाया जाता है जिनके DNA में सरसठ स्थान पर प्रोलीन ना होकर हिस्तिडीन होता है भारतिय देसी गाय के दूद में BCM7 नाम का विशैला मादक तत्व नहीं पाया जाता इसलिए इसे A2 दूद कहा गया है हाल ही में National Bureau of Animal Genetic Research ने बयान दिया है कि भारतिय देसी नसल की गायों का दूद उत्तम गुणवत्ता से भरपूर है शोध कारें को प्रमानित करने के लिए वैज्यानिकों ने देसी नसल की गायों का व्यापक विशलेशन किया और बताया कि भारतिय देसी नसल की गाय उत्तम गुण संपन दूद प्रदान करती है जबकि विदेशी गायों के दूद में मानव स्वास्थे के लिए उत्तम गुंड नहीं पाय जाते A2 दूद में अधिक मात्रा में ओमेगा 6 फैटी एसिट यानि ओमेगा 6 चर्बी अमल पाया जाता है भारतिय देशी नसल की गाय पून तहा A2 दूद उत्पन करती है जिसमें कम मात्रा में BCM7 पाया जाता है जबकि विदेशी गायों में इसकी मात्रा अधिक रहती है और ये गाय A1 दूद ही उत्पन करती है A1 दूद मनुष्य की शरीर में पहुँचकर दो या अधिक प्रकार के अमीनो एसिट उत्पन करता है जिने हम टेप्टाइड या BCM7 कहते हैं ये मानव शरीर के अंदर पहुँचकर गंभीर बिमारियों को उत्पन करते हैं एक लीटर एवन दूद में 24-32 ग्राम कैसीन पाए जाते हैं और जिसमें 9-12 ग्राम BCM7 लगभग 2 चाय के चम्मच पाए जाते हैं जो शरीर के लिए हानिका रखें भारतिय देसी गाय के दूद में अत्यधिक मात्रा में पौश्टिक तत्व पाए जाते हैं जैसे साइटोकाइन्स और उप्योगी खनेच तत्व जो शरीर के लिए बढ़ती शक्तियों को प्रदान करते हैं मानव शरीर के लिए आदर्श पून कैलशियम और मैगनिशियम की मात्रा अनुपातिक रूप में दो अनुपात एक होनी चाहिए जबकि एवन दूद में कैलशियम और मैगनिशियम की मात्रा अनुपातिक रूप में दस अनुपात एक है जो मानव शरीर के लिए अत्यधे खाने का रख है मैगनिशियम शरीर के लिए इस्थिर्ता वस्संतुलन का काम करता है पाचन शक्ति को बढ़ाता है खोन में नियमित रूप से तरलता तथा प्रवह कायम करता है मान स्पेशियों में भी परिवर्तन शील प्रक्रिया को चालू रखता है जब मानव शरीर में कैलशियम अधिक मात्रा में हो जाता है तो शरीर कमजोर और स्थूल हो जाता है ये मनुशे के रक्तचाप को अन्यमित कर देता है जिससे किसी को भी हार्ट अटैक या हार्ट फेल हो सकता है मेंगनीशियम मानव शरीर के लिए अति आवश्यक है क्योंकि इसकी प्रक्रिया में 300 से अधिक उपकारी प्रक्रिया संतुलित अवस्थाओं में चलती रहती है इसलिए मेंगनीशियम को वैग्यानिकों ने नाम दिया Catalyst of Life यानि जीवन स्फूर्ती एवन दूद में मेंगनीशियम की मात्रा हमेशा कम होती है एवन दूद के सेवन से मानव शरीर में गंभीर बिमारिया उत्पन हो जाती है जैसे Acne, Eczema, Upper Respiratory, Infections, Asthema, Allergies, Bronchitis, Diabetes, Cardiac Problems, Mental Disorders, Parkinson's, Multiple Sclerosis, Obesity, Iskizofrenia, Arteo Sclerosis and Intolerance Bloating minute yeah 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 yeah